आपको क्या है? सल्फ डाउट या सल्फ लव? मुझे तो दो लोगी है पर सल्फ लव थोड़ा जादा है और सब को होना भी चाहिए बहुत लोग ऐसे होंगे जो जज होने से डरते होंगे और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उन्हें सल्फ डाउट जादा होता है और सल्फ लव कम होता है ऐसे लोगों को सल्फ लव करना सीखना ज़रूरी है सोसाइटे जज़ करने के लिए होती है क्योंकि ज़ज करना आसान होता है पर सल्फ लव करना मुश्किल तो है पर impossible नहीं I understand हमारी जनरेशन ही कुछ ऐसी है कि एक बल में आपको उठा दे दूसरे बल में आपको गिलाभी दे अगर एक बंदा सल्फ डाउट कर रहा है तो उसे ये कहा जाएगा सल्फ लव करना सीखो पर कैसे करना है ये कोई नहीं बताएगा क्योंकि वो तो खुद होता है और अगर एक बंदा सल्फ लव करना जानता हो तो उसे ये कहा जाएगा ये तो कितना घमंडी है जब देखो तब खुद की तारीफ करता रहता है अपने एक्सामपल्स दिया करता है बट नेवर माइन ये एक पॉइंट पे चोटे हो लंबे हो कैसे भी हो आप बीटिफुल हो आपको खुद के लिए इंपोर्टेंट होना ज़रूरी है आपको खुद के लिए स्पेशल होना ज़रूरी है और लाइफ में तीन बाते यादरना ज़रूरी है पहला कि आपने अपने body parts को खुद को खुद चूज नहीं करा है आप जैसे भी हो God gifted हो मेभी हम कुछ चीज़े बदल सकते हैं पर बदलना क्यों है क्योंकि हमारी family हम जैसे भी है हमसे उसी तरह से प्यार करती है हमारे दोस्त भी हमसे प्यार करते हैं और दूसरा बात हम सब को less feel करना चाहिए क्योंकि कुछ लोगों के पास हमसे कुछ तो कम ही होता है पर कभी notice करना वही लोग हमारी जैसे की निसाल बन जाते हैं और तीसरा बात लाइफ में successful होने के लिए न physical appearance बिलकुल मैटर नहीं करता टैलेंट की जरूरत होती है पर टैलेंट हम सब में जरूर होता है अब सोसाइटी तो judge करना बन नहीं करेगी पर हम अपने self-doubts को self-love में जरूर बदर सकते हैं और अगर हमें self-love करना आ गया न हम सही माइन में जीना सिख चाहेंगे self-love is important we all know we are the best because in the end it's always you hello dear friends I hope आप सब को मेरा वीडियो अच्छा लगा है then please like, comment and share my video and subscribe to my channel thank you